तो दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पे इनके जो हेयर हैं कुछ कुछ ग्रे हैं और कुछ कुछ हेयर जो हैं वो ब्लैक हैं। और हम देखेंगे इस वीडियो में किस तरह से नेचुरल तरीके से हम बालों को काला बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से जो कि आपके घर में ही चीज़ें अवेलेबल होती हैं, उसी का हमें यूज़ करना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं ले रही हूँ चाय की पत्ती। चाय की पत्ती में निकोटिन बहुत अच्छी होती है, जो हमारे बालों को सिल्की सॉफ्ट और शाइनी बनाती है और डार्क कलर देने का बहुत ही अच्छा सा काम करती है। आपके बालों को कंडीशनिंग भी करेगी और साथ ही साथ जो आपके बाल हैं, टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, उसे भी ये रिपेयर करेगा। अगर आपके बाल सफ़ेद हैं या फिर आपके pre mature greying hair start हो चुके हैं तो आप चाय की पत्ती का यूज़ ज़रूर करें। हमें यहाँ पे चाय की पत्ती लेना है। चाय की पत्ती को आप थोड़ा सा हल्के से रोस्ट ज़रूर कर लें। इससे क्या होगा कि वो थोड़े से अच्छी तरह से जब हम इसे you know mixer grinder में बारीक जब हम पीसेंगे तो अच्छी तरह से ये हमारा जो है बारीक फॉर्म में टर्न हो जाएगा। ठीक है? मीन्स आपको एकदम बारीक पेस्ट बनाना है, इसका बुरादा बनाना है। तो ये देखिए चाय की पत्ती को थोड़ा सा मैंने रोस्ट कर लिया था, बाद में उसे अच्छे से मिक्सर ग्राइंडर में इस तरह से पीस लिया है। ठीक है? ताकि जब भी हम अपने बालों पे लगाएँ तो दोस्तों ये हमारे बालों पे अच्छी तरह से अप्लाई हो जाए, साथ ही साथ बालों में बालों से ये निकल भी जाते हैं अच्छे से। इसीलिए आपको एकदम महीन पाउडर बना लेना है चाय की पत्ती का। और चाय की पत्ती के साथ में हम यहाँ पे यूज़ करेंगे कॉफ़ी का। जी हाँ दोस्तों, कॉफ़ी हमारे बालों को सिल्की, सॉफ्ट और शाइनी बनाते हैं। जब आप चाय की पत्ती के साथ में कॉफ़ी के मिक्सचर को ऐड करते हो तो ये आपके बालों को काला बनाते हैं। सफ़ेद बालों को ये जड़ से काला बनाने का बहुत अच्छा काम करते हैं। आप ये बहुत ही नेचुरल है और बहुत ज़्यादा सेफ़ तरीका है जिससे कि हम अपने स्कैल्प को हेल्दी बना सकते हैं। साथ ही साथ हेल, हमारे स्कैल्प हेल्दी होंगे तो नॉरिशमेंट अच्छी मिलेगी और हमारे जो बाल हैं वो बहुत ही अच्छे से बालों की स्ट्रैंड मजबूत हो जाती हैं और बाल हमारे थिक होना शुरू हो जाते हैं। तो एक पाउच आप दो रुपए की जो चाय की कॉफ़ी का पाउच मिलता है वो वाली ज़रूर ले लें, उतना आपके लिए इनफ हो जाएगा बालों पे अप्लाई करने के लिए। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कोकोनट ऑयल का। जी हाँ दोस्तों, इस मिक्सचर को बनाने के लिए हमें यहाँ पे लेना है कोकोनट ऑयल, जिसे कि हम नारियल तेल कहते हैं। दोस्तों नारियल तेल हम सदियों से यूज़ करते आ रहे हैं, आप सभी जानते हैं। बट नारियल तेल क्या आपके बालों को काला बनाते हैं? सिर्फ नारियल का तेल काम नहीं करेगा, इसीलिए आपको नारियल के तेल में इस मिक्सचर को ऐड करना है और इसे अच्छी तरह से एक घोल बना करके you you know apply करना है। तो अप्लाई कैसे करना है वो मैं आप लोगों को बताऊंगी दोस्तों। ये देखिए मैंने नारियल का तेल यहाँ पे एक से दो बड़े चम्मच इसमें लिए हैं और अच्छी तरह से कॉफ़ी और चाय की पत्ती में आपको मिक्स कर लेना है। अब मैं आप लोगों को इसका एप्लीकेशन बताऊंगी कि किस तरह से इसे आप अपने बालों पे लगाएंगे। ठीक है, अगर आपके बाल पूरे सफ़ेद हो चुके हैं तब भी आप इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। चाहे तो आप 15 इयर्स के बच्चे भी हैं तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो बाल कितने ज़्यादा वाइट हैं। आपको एक कॉटन का बॉल लेना है और उसी के हेल्प से आपको जहाँ जहाँ पे भी आपके सफ़ेद बाल हैं या फिर पूरे बालों पे भी अगर आप लगाना चाहते हैं तो बहुत अच्छी रेमेडी दोस्तों, इसे ज़रूर यूज़ करें, हंड्रेड परसेंट ही आपके बालों को काला बनाएगी। तो आप देख सकते हो इस तरह से जड़ों पे ज़रूर लगाएँ जिससे कि स्कैल्प आपके हेल्दी होंगे और जो स्कैल्प हेल्दी होंगे तो ये जड़ों से आपके बालों को काला बनाएंगे। इस तरह से इस एप्लीकेशन को लगाना है और कम से कम इसे एक घंटे के लिए अपने बालों पे लगा करके छोड़ दीजिए। तो यहाँ पे मैं और मेरी मम्मी हम दोनों ने यूज़ किया हुआ है दोस्तों। और इसे जड़ों पे ज़रूर लगाएं जिससे कि आपके बाल हेल्दी और जो सफ़ेद बाल हैं वो जड़ से काले आना शुरू हो जाएंगे कुछ ही दिनों में। इसका एप्लीकेशन आप हफ्ते में दो बार ज़रूर इस्तेमाल करें जिससे कि आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा। और बेटर रिजल्ट के लिए दोस्तों हमारे नेचुरल प्रोडक्ट्स काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई, हेल्पफुल लगी ना आप लोगों को, तो ज़रूर आप लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए।